नमस्कार, आप सभी का BHU Study Capital हमारे इस चैनल पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। BHU Counselling 2021 को लेकर के ऑफिशियल Update आप सभी के लिए, काउंसलिंग शेड्यूल, Call Letter और 8 दिसंबर से आपकी काउंसलिंग शुरू हो रही है। ये चीज मैं आपको Update करने वाला हूं, डिटेल में बताने वाला हूं इस Video के माध्यम से, इसलिए इस Video को ध्यान से देखिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। इस Video की शुरुआत करूं उससे पहले एक चीज बता दूं कि जो लोग चैनल पर नया विजिट कर रहे हैं, यानी हमारा कोई पहला Video देख रहे हैं, वो लोग चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि BHU Study Capital हमेशा आपको BHU से रिलेटेड ऑफिशियल Update पहुंचाता रहेगा। तो दोस्तों, BHU Entrance Exam 2021 के बाद जो काउंसलिंग होने वाली है आप सभी की, यानी जितने बच्चे इस Cutoff के अंदर में आएंगे, जो Cutoff, जो Call Letter जारी होगा, वो काउंसलिंग आठ नवंबर, 8 दिसंबर से अलग-अलग कोर्सेज की शुरू हो जाएगी। यानी काउंसलिंग की शुरुआत 8 दिसंबर से हो जाएगी। आपको जो शेड्यूल है मैंने बताया था कि 7 या 8 दिसंबर से आपकी काउंसलिंग शुरू होगी और बिल्कुल वही एग्जैक्ट डेट पर काउंसलिंग शुरू होने जा रही है। इसके साथ साथ मैं बता दूं कि काउंसलिंग शेड्यूल को लेकर के यदि आप पूछ रहे हैं कि शेड्यूल कैसे पता चलेगा, किसकी काउंसलिंग किस डेट को होगी, काउंसलिंग का वेन्यू क्या होगा, तो ये धीरे-धीरे आपके डिपार्टमेंट और फैकल्टीज से नोटिस जारी होना शुरू हो जाएगा। यानी अलग-अलग फैकल्टी से, अलग-अलग डिपार्टमेंट से आपके नोटिस जारी होना शुरू हो जाएगा और Call Letter आपका BHU की ऑफिशियल वेबसाइट www.bhuonline.in पर जारी होगा। आपका जो Call Letter जारी होगा उस Call Letter पर आपको लिखा होगा कि आपके काउंसलिंग की डेट क्या है, आपके काउंसलिंग की वेन्यू क्या है। आपकी काउंसलिंग ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में होगी। यूजी कोर्सेज की ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड में, और पीजी कोर्सेज यानी जितने भी पेट वाले कोर्सेज हैं उनकी काउंसलिंग आपकी सिर्फ ऑनलाइन मोड में होगी। ऐसा ऑफिशियल Update BHU की तरफ से बताया जा रहा है। तो ये लेटेस्ट Update आप सभी के लिए कि 8 दिसंबर से काउंसलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जरूरी नहीं है कि सभी का प्रोसेस बहुत पहले हो जाए, किसी का 15 दिसंबर भी जा सकता है। इस प्रकार से अलग-अलग डेट पर सभी की काउंसलिंग होगी, लेकिन शुरुआत जो बिगुल बजेगा काउंसलिंग का वो 8 दिसंबर से शुरू हो जाएगा। ये latest Update BHU Study Capital आप तक सबसे पहले पहुंचा रहा है, इसलिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। इस Video को लाइक करते हुए अपने दोस्तों तक अधिक से अधिक शेयर करिएगा और चैनल के साथ बने रहिएगा। शाम को लाइव सेशन के साथ आपको Cutoff से रिलेटेड जो भी क्वेरीज होगी उसका सॉल्यूशन किया जाएगा। फिलहाल Video को यहीं पर समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।